ABHIYAN-40 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत है। और जैसे कि हमारी जो एक स्वतंत्र श्रृंखला चल रही थी उसके अंदर आज हम बात करेंगे प्रस्तावना, और प्रस्तावना के ऊपर हम दो फैक्टर में बात करेंगे। पहला आज हम देखेंगे क्या प्रस्तावना के अंदर संशोधन संभव है, क्या प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है। और दूसरी चीज हम देखेंगे क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं है, भाग है या नहीं है। इन दो बातों पर हम आज चर्चा करेंगे। और चर्चा का जो ये मंच है, जो ABHIYAN-40 का ये प्लेटफॉर्म है, मुख्य रूप से सिविल सर्विसेज के लिए बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, जहां पर upsc के लिए, आरपीएससी के लिए जो आरएस अर्थात प्रशासनिक जो सेवाएं हैं उनकी तैयारी, उच्च स्तरीय तैयारी बहुत अच्छी फैकल्टी के साथ, बहुत ही बढ़िया मेहनत के साथ करवाई जाती है। तो आप सभी इस मंच का सदुपयोग करें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। तो आज बात करते हैं प्रस्तावना। तो क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या फिर प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है? तो पहली बात देखें तो क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या प्रस्तावना संविधान के अंदर तो शामिल है नहीं, वो संविधान का उसे मुख्य पृष्ठ कहा जा सकता है। तो क्या संविधान जो मूल संविधान है, जो मुख्य संविधान है, क्या प्रस्तावना भी उस संविधान का भाग है? तो देखिए, ये मामला जब सुप्रीम कोर्ट के सामने आया तो सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले 1960 में एक बेरूवाड़ी वाद, अब भाई बेरूवाड़ी वाद क्या था, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। बेरूवाड़ी वाद, इस वाद के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। क्या दिया भाई? प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। अब यदि प्रस्तावना संविधान का भाग ही नहीं है तो न तो वो कोई ऐसी शक्ति देती है, न कोई ऐसी ताकत देती है कि संविधान के ऊपर उसका प्रभाव पड़े, वो तो केवल एक उसका मुख्य पृष्ठ है। ये निर्णय दिया बेरूवाड़ी वाद ने। अब सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आपको पता है अभिलेखीय निर्णय होता है, हर जगह उसका क्या किया जाता है, पालन किया जाता है। और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को केवल सुप्रीम कोर्ट ही बदल सकता है। इसीलिए 24 अप्रैल 1973 को भारत के संविधान में मील का पत्थर, ये दिन भारतीय संविधान और भारतीय न्यायपालिका के मार्ग में मील का पत्थर है, क्योंकि इस दिन जो वाद हुआ था, जिस पर निर्णय आया था, वो था केशवानंद भारती वाद। केशवानंद भारती वाद। इस वाद के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि जो ये प्रस्तावना संविधान का भाग है, प्रस्तावना संविधान का क्या है भाई? भाग है। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने बेरूबाड़ी वाद के निर्णय को उलट दिया और माना प्रस्तावना संविधान का भाग है। और बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा प्रस्तावना संविधान का भाग है, जिस तरह बाकी संविधान कार्य करता है उस तरह प्रस्तावना भी कार्य करती है। वो भी हमें हमारे भविष्य के जो हमारे विचार है, जो हमारी भविष्य की नीतियां हैं, उनको आधार प्रदान करने का कार्य करती है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने साथ ही ये कहा प्रस्तावना के लिए आप हाई कोर्ट नहीं जा सकते, आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते, आप ये नहीं कह सकते देखिए प्रस्तावना के शब्दों का पालन नहीं करवाया जा रहा है। प्रस्तावना भाग है, हाँ हमारी नीतियों को प्रभावित करने वाली है, लेकिन आप उसको लेकर न्यायालय के अंदर नहीं जा सकते। ये तो हमने देखा क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं है। तो अंतिम निष्कर्ष क्या निकल के आया? केशवानंद भारती वाद में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। तो क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है? तो यही बात निकल के आती है। पहले यदि प्रस्तावना को बेरूबाड़ी वाद में जब भाग ही नहीं माना था, जो भाग है ही नहीं संविधान का, तो उसमें क्या संशोधन करना और क्या नहीं करना। लेकिन जब 24 अप्रैल 1973 को केशवानंद भारती वाद में यह स्पष्ट हो गया कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, तो अब क्या निकल के आता है? प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है, किया जा सकता है, क्योंकि इसी वाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा संसद संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, अतः यदि प्रस्तावना भी संविधान का भाग है उसमें भी संशोधन किया जा सकता है। इसका मतलब प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती वाद में एक इंपॉर्टेंट चीज और बता दी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा संविधान के किसी भी भाग में संशोधन करने की सर्वोच्च शक्ति संसद के पास है। किसके पास है? संसद के पास है। लेकिन संसद मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। लेकिन संसद किसमें संशोधन नहीं करती? मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती भाई, मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। अब संसद ने पूछा तो भाई साहब मूल ढांचा है क्या?
संसद ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा अभी टाइम नहीं, अभी हम लंच करने जा रहे हैं भाई। मूल ढांचे के बारे में आपको जब भी आगे टाइम मिलेगा तब बताते रहेंगे, समय समय पर बताते रहेंगे। अभी हम कुछ भी बताएंगे नहीं, मूल ढांचे के बारे में नहीं बताएंगे। अर्थात सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा, संसद संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, लेकिन वो मूल ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। और मूल ढांचा क्या है, इसकी अवधारणा समय समय पर सुप्रीम कोर्ट देता रहेगा, और सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर दी है। जैसे SR बोम्मईवाद ने सुप्रीम कोर्ट ने माना कि जो मूल ढांचा है, पंथ निरपेक्षता उसका भाग है, समाजवाद भी मूल ढांचे का भाग है, हमारी संघीय व्यवस्था है वो मूल ढांचे का भाग है, हमारा संघात्मक ढांचा मूल ढांचे का भाग है, और बहुत सारे मूल ढांचे का विस्तृत विवरण सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर दिया है। और उसी के तहत सुप्रीम कोर्ट ने संविधान में शामिल कई शब्दों का, जैसे स्वतंत्रता से संबंधित, जैसे न्याय से संबंधित अन्य कई शब्दों को, जो हमारे भारत की प्रकृति कैसी होगी, उन शब्दों को भी मूल ढांचे का भाग माना है। अर्थात वर्तमान में देखें क्या प्रस्तावना में संशोधन संभव है, तो हम कह सकते हैं प्रस्तावना के अधिकतर शब्द मूल ढांचे का भाग है। और केशवानंद भारतीवाद 1973 के तहत मूल ढांचे में संशोधन नहीं किया जा सकता। अतः प्रस्तावना में शामिल शब्दों को हटाना तो मुश्किल है, लेकिन संशोधन करके किसी नए शब्द को जोड़ा जा सकता है। मुझे लगता है आपको आज का वीडियो और आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। हमारे इस चैनल को और हमारे इस जो YouTube platform है इसको भी आप अधिक से अधिक लाइक करें, अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें और अपने मित्र, बंधु, भाई, सखा जो भी अच्छी तैयारी करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उन्हें upsc का एक लेवल का प्लेटफॉर्म राजस्थान के अंदर भी उपलब्ध हो, तो प्लीज़ इस चैनल से जुड़ें, इस संस्था से जुड़ें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। यही ABHIYAN-40 के प्लेटफॉर्म और ABHIYAN-40 की पूरी टीम की आशाएं हैं। हमारी मेहनत और आपका समर्पण ही आप लोगों को सफलता दिलाएगा। धन्यवाद।